Welcome back to thetechpharmacy. आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं गाइस S23 Ultra, जो भैया 2023 का flagship लेवल का फ़ोन है और अब तो S24 Ultra आ चुका है, बट दोनों में ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिल रहे हैं। सो बेसिकली ये मेरे पास लगभग एक वीक हो गया है, अभी जस्ट आपने अनबॉक्सिंग वाला वीडियो अगर देखा होगा तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि तीन से चार दिन में मेरे को क्या क्या इसमें अच्छा लगा, मैंने पर्सनली लिया क्यों और क्या क्या इसको रेगुलर यूज़ करने में आपको दिक्कत आ सकती है। मैं वो टेकी फील्ड वाला नॉलेज आपको शायद शेयर नहीं करने वाला हूँ कि भैया ऐसा होता है, अंटूटू स्कोर ये है वो है। मैं रियल लाइफ टेस्ट करके आपको बता रहा हूँ जो एक्चुअल में आपके काम भी आने वाला है। फालतू की चीज़ों से आपको कोई मतलब नहीं होने वाला है, जो अधिकतर जो ज़्यादातर लोग यूज़ करेंगे वही इसके बारे में आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप इसको Buy करना चाहते हो, देखिए अभी भी अमेज़ोन पे जो है लगभग छिहत्तर हज़ार रुपये का मिल रहा था, तो मैंने जस्ट अभी Buy किया है और एक वीक लगभग मेरे पास ही हो चुका है। सो, इसको देखते हैं आज का वीडियो, और वैसे ही वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है बट आगे हम इसको डिटेल में समझेंगे, जैसे कि कैमरा का अलग वीडियो लाऊंगा, एडिटिंग के लिए अलग वीडियो लाऊंगा, तो वो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। एंड फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। सो, मेरा नाम है अंकुश और लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा अगर आप S23 Ultra को Buy करने का सोच रहे हो तो। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं ओवरव्यू, इसके लुक्स के बारे में। देखिए लुक्स का इस, इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। भाई साहब कमाल का फ़ोन है, आपको देखने में मज़ा आ जाएगा भैया, पकड़ते ही बिल्कुल खूब मज़ा आने वाला है। ठीक है, इतना बड़ा फ़ोन है कि आपको जैसे टैब जैसे फील आने वाली है। लुक्स ओवर के बारे में बात करें तो बॉडी जो इसकी आर्मर आपका एल्यूमिनियम फ्रेम के साथ देखने को मिल जाता है। लुक्स बहुत ही ज़्यादा प्यारा है, आपको इस प्रकार से पंचोल मिल जाते हैं, चार कैमरा का सेटअप मिल जाता है, वहीं पर लेज़र एएफ जो होता है वो दिया जाता है। सामने की तरफ आपको इतना बड़ा डिस्प्ले जो होता है वो मिलने वाला है एंड कर्व डिस्प्ले है तो वाकई काफ़ी अच्छा आ जाता है। नीचे की तरफ आपको जो होता है एक एस पेन मिल जाता है जिसमें बहुत ज़्यादा मेजर चीज़ें आ जाती है कुछ इस प्रकार से। एस पेन के बारे में भी डिटेल्स एक वीडियो हम बनाएंगे, तो इस प्रकार से आपको निकल जाएगा। एंड नीचे तरफ आपको type C and SIM slot and speakers grill जो होता है आपको मिलने वाला है, स्टीरियो स्पीकर आपको इसमें मिल जाता है। अब बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में, तो सी नॉर्मल चीज़ें समझेंगे। डिस्प्ले आपको मिल जाता है 6.8 इंचेस का OLED display मिल जाता है, आप डायनामिक AMOLED 2X display जो होता है देखने को मिल जाता है, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट, HDR10 का सपोर्ट मिल जाता है एंड आपको मिल जाता है 1200 नीट्स की ब्राइट मिल जाती है एंड 1750 का जो होता है नीट्स ब्राइटनेस होता है, पीक ब्राइटनेस होता है आपको मिल जाता है। मतलब आउटडोर में भी आपको कोई दिक्कत वैसे नहीं आने वाली है, जैसे कि मैंने पर्सनली यूज़ भी किया है। साथ में बात करते हैं फ्रंट में आपको क्या मिल जाता है, गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का सपोर्ट मिल जाता है एंड फ्रंट एंड बैक दोनों तरफ से, पीछे की तरफ भी ग्लास बैक जो आपको मिल जाता है, तो सेफ्टी के मामले में अच्छा है एंड वाकई काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम जो आपको मिलने वाला है। थोड़ा बहुत अगर आपको यूज़ करना है तो भैया कवर तो आपको लगाना ही पड़ेगा और टेम्पर्ड भी आपको सामने की तरफ लगाना पड़ेगा। एक बेसिक कवर लिया है मैंने तीन से चार सौ रुपये का, आगे बजट बढ़ेगा तो कभी देखेंगे, ठीक है।
I P sixty eight की डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंट के साथ देखने को मिल जाता है। थर्टीन मीटर तक चल जाएगा एंड डेढ़ मीटर या थर्टीन मीटर तक ईजिली चल जाएगा, ठीक है। वन ऑफ द बेस्ट है एंड सैमसंग का है तो भैया आपको डिस्प्ले जो होती है बहुत तगड़े मिलने वाले है। कंटेंट क्रिएटर करने में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, वीडियो देखने में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, बिल्कुल मस्त चलता है। फोर के या जैसे मैंने बताया टू एक्स डिस्प्ले मिल जाती है तो रेजोल्यूशन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, एट के वीडियो तक का सपोर्ट ये मिल जाता है, ठीक है। बात करते हैं इस सिम के बारे में तो आपको डबल सिम मिल जाता है एंड एक्स्ट्रा कोई भी आपको कार्ड वगैरह ऑप्शन नहीं मिलेगा। स्पीकर आपको मिल जाता है स्टीरियो स्पीकर एंड वाईफाई जो मिल जाता है सिक्स पॉइंट ज़ीरो मिल जाता है एंड वहीं पर ब्लूटूथ होता है फाइव पॉइंट थ्री जो होता है वो इसमें दिया जाता है, ठीक है, जो कि काफ़ी बढ़िया काम कर रहा है सैमसंग ने और हमेशा इसके फ़ोन जो होते हैं flagship लेवल के देखने को मिल जाते हैं। आगे भी ड्रॉबैक के बारे में हम बात करेंगे। एक और चीज़ बता दूँ, जैसे कि इसमें बैटरी के बारे में हम बात करें तो बैटरी आपको पाँच हज़ार एम एच की मिल जाती है, जो लगभग आप अगर 45 वोल्ट का जो है इसके साथ चार्जर तो नहीं मिलता है, अगर आप उसको चार्ज करोगे तो लगभग एक घंटे में ये फुल चार्ज कर देगा। एंड अगर बैकअप के बारे में बात करें तो नॉर्मल यूज़ है तो डेढ़ दिन तक चल जाएगा, जो मैंने एक्सपीरियंस किया है। एंड दूसरी बात, अगर आप एडिटिंग वगैरह करोगे वीडियो का तो एक दिन में चल जाएगा, मतलब एक से दो दिन चल जाएगा, सॉरी एक दिन में दो बार आपको चार्ज करना पड़ेगा अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हो। लेकिन अगर आप फ़ोन वगैरह देखते हो या वीडियोज़ देखते हो थोड़ा बहुत तो एक दिन तो आराम से खींच लेगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाले। पर्सनली मैंने जो यूज़ किया है वो मैं एडिटिंग के लिए ही इसको लिया है। एंड आइडियल बैटरी ड्रेनिंग जो देखने को मिलता है आपको तीन से चार परसेंट, यानी रात को जैसे आप इसको छोड़ते हो तो तीन से चार परसेंट ड्रेनिंग जो होना वो देखने को मिल जाता है। थोड़ा कम हो जाता तो अच्छा था। वहीं पर आईफोन के देखो तो एक से डेढ़ परसेंट तक जो होता है उसका जो बैटरी ड्रेनिंग होता है आईफोन का वो होता है। तो आईफोन किसी किसी मामले में बेस्ट होता है। तो बात करते हैं इसके अब मेन हाईलाइट जो आता है कैमरा, ठीक है। कैमरा इसमें बेसिकली चार कैमरा देखने को मिल जाते हैं। मेनली जो होता है आपका two hundred mega pixel sorry. And दूसरी बात करते हैं ये वाला जो आता है अल्ट्रा वाइड का होता है टेन मेगा पिक्सल का। वहीं पर ये कैमरा जो आता है आपका ये भी टेन मेगा पिक्सल है आपका टेलीफोटो लेंस वाला। एंड वहीं पर तीसरा जो आता है ये वाला कैमरा, ये भी आपका ट्वेल्व मेगा पिक्सल अल्ट्रा वाइड के साथ देखने को मिल जाता है ये वाला, और ये वाला टेन मेगा पिक्सल का देखने को मिलने वाला है, ठीक है। वीडियो रिकॉर्डिंग क्वालिटी की बात करें तो ऐसी कैमरा से आपको एट के तक की वीडियो ये रिकॉर्डिंग कर पाएगा आपका थर्टी एफ पी एस पे। वहीं पर जो आपका फोर के जाएगा वो सिक्सटी एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएगा। फ्रंट के बारे में बात करें तो फोर के तक मिल जाता है एंड ट्वेल्व मेगा पिक्सल का कैमरा जो होता है फ्रंट में आपको मिलने वाला है, ठीक है। अब ये तो इसके स्पेसिफिकेशन वगैरह हो गई जो इससे आपको शायद ज़रूरत पड़ेगी। आप तो या तो कैमरे के लिए लोगे इसको या फिर वीडियो वगैरह बनाने के लिए, एडिटिंग के लिए, जो भी आपको पर्पस होगा। मेरा जो पर्पस था वो था वीडियो एडिटिंग के लिए। मुझे एक ऐसा चीज़ चाहिए था जिसमें वीडियो एडिटिंग कर सकूँ। प्रोसेसर इसमें मिल जाता है आपका स्नैपड्रैगन एट जेन टू। अब देखिए एट जेन थ्री जो आता है आईकू ट्वेल्व में देखने को मिल जाता है, बट कई सारी चीज़ें जो उसमें स्किप कर दी गई है। जैसे कैमरे का फ्रंट कैमरा जो आता है उसमें टेन एटी पी तक ही रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, तो कई चीज़ें उसमें छोड़ दी गई, तो उस वजह से मुझे थोड़ा दिक्कत लगी उसको लेने में। बट इसमें जो जो स्नैपड्रैगन एट जेन टू आता है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है एंड गैलेक्सी के लिए इसको स्नैपड्रैगन की तरफ से डिज़ाइन किया गया है। एंड तो स्कोर बारह से तेरह लाख रुपये तक आ जाता है, जो सफिशेंट है एक वीडियो एडिटिंग करने के लिए। मुझे फोर के तक की वीडियो एडिटिंग करता हूँ तो इसी फ़ोन से करता हूँ, जो कि काफ़ी मक्खन हो जाती है और बहुत अच्छा भी काम कर जाता है, ठीक है। अब आपको क्यों लेना चाहिए, देखिए सबसे पहले बात है गुड डिस्प्ले है, बहुत अच्छा काम करेगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। एमोलेड डिस्प्ले आती है तो आईफोन से भी अच्छी डिस्प्ले सैमसंग की होती है हमेशा से ही, आप मान लीजिए, ठीक है। दूसरी चीज़ मुझे परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा लगा इसका, बारह लाख तेरह लाख तक अंत स्कोर जाता है। वहीं पर इसका एस पेन जो आता है वो काफ़ी अच्छा यूज़फुल फीचर हो सकता है। ज़्यादातर उसके यूज़ नहीं होते, बस फ़ोटो वोटो खींचने के लिए आप या फिर जैसे कोई नोट्स वगैरह लिखते हो तो उसी काम में आ जाएगा, आगे चलकर शायद कुछ काम में आ जाए, ठीक है। और कुछ फ़ोटोज़ जो है वो मैं आपको सैंपल दिखा रहा हूँ। फ़ोटोज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छा खींच लेता है, नाइट में भी डे में भी। नाइट में थोड़ा ठीक ठाक खींच लेता है, बट अल्ट्रा वाइड काम नाइट में अच्छा काम नहीं करता, वो मैं पहले ही आपको बता, ठीक है। अब बात करते हैं कि मुझे जेन्युइनली जो हफ्ते भर में अभी तक प्रॉब्लम लगी है। पहले चीज़, फ़ोन काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो जैसे कि आप बाइक वगैरह में जाते हो और स्कूटी वगैरह में जाते हो तो पैंट की जिप डालने में थोड़ा दिक्कत होगी एंड निकालने में भी दिक्कत होगी। एंड कई बार इसको सिंगल हैंड यूज़ करना थोड़ा दिक्कत कर सकता है, सिंगल हैंड आप यूज़ नहीं कर पाओगे तो थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। अब यही चीज़ है, चार्जर इसके साथ देना चाहिए था भैया। छिहत्तर हज़ार रुपये का फ़ोन मिल रहा है तो एक चार्जर तो तीन हज़ार रुपये का आपको लेना ही चाहिए था, बट नहीं दिया भैया, क्या कर सकते हैं, आईफोन की जय हो, सभी का मेहरबानी उसी की है। अब बात करते हैं गेमिंग के लिए एक्सपीरियंस क्या है। गेमिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छा चलता है, बी जी एम आई का है। पर्सनली अलग से एक वीडियो लाऊंगा मैं इसके बारे में कि गेमिंग का एक्सपीरियंस किस तरीके से चलेगा और क्या-क्या चलेगा, ठीक है। तो वो चीज़ें हम अलग से कभी बात करेंगे। एंड एक ड्रॉबैक तो है, जैसे कि आप सुबह एक्सरसाइज वगैरह भी करते हो तो आप जेब में रखने में थोड़ा दिक्कत कर सकता है। एंड नेक्स्ट चीज़ आती है कि भैया आपको इसमें कैमरा जो होता है नाइट में अच्छा काम नहीं करता है। पहले ही बता दूं, वो चाहे कैमरा हो लाइटनिंग अच्छा होना चाहिए, बट अगर आपको इसको थोड़ा सा लाइट मिल गया तो ये काफ़ी अच्छा फ़ोटोज़ होता है वो ले लेता है। एंड नेक्स्ट नेक्स्ट बात करते हैं कि सिक्योरिटी के मामले में इसमें आपको मिल जाता है फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है and face unlock and pin वगैरह तो सब कुछ दिया जाता है। बट इसका फेस जो अनलॉक सिस्टम है वो रात को बेकार है, घटिया है, एकदम बेकार है। मैं पहले बता दूं, आईफोन के जैसा नहीं है कि आप अंधेरे में भी काम कर जाओगे तो बहुत अच्छा काम करेगा वो, बट ये ऐसा नहीं है, आपको उजाले में करना पड़ेगा और कई बार तो सनग्लासेस उतारने के बाद ही खुलता है ये। बाकी फिंगरप्रिंट तो है ही है, बाकी अपनी अपनी चॉइस है, अगर आप फिंगरप्रिंट अच्छा लगता है। बट मुझे पर्सनली जो है फेस अनलॉकिंग का फीचर अच्छा लगता है क्योंकि मैंने आईफोन वगैरह भी यूज़ किया है। बट अब कई चीज़ें छोड़नी पड़ती है, कई चीज़ें रखनी पड़ती है, तो मुझे एडिटिंग के लिए काफ़ी अच्छा एक फ़ोन चाहिए था तो मैंने लिया है। कम से कम तीन से चार साल तक चल जाएगा। चार साल के अपडेट जो होंगे इसमें मिलने वाले हैं, तो चार पाँच साल तो भैया खींच लेगा, उसके बाद देखेंगे कुछ और चीज़ नया आएगा तो ठीक है। ये था एक शॉर्ट टर्म रिव्यू इसका। बाकी फ़ोन एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बट अगर आप छिहत्तर हज़ार रुपये का बजट है तो बेस्ट काम करेगा।
तो वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, वीडियो को शेयर ज़रूर।